तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो टाइल्स होती हैं, चाहे वो छोटे साइज़ की हो बड़े साइज़ की हो, उनमें Apoxy भरने का सही तरीका क्या है। दो बाई दो की टाइल हो या दो बाई चार की टाइल हो, जो फ्लोर टाइल है, उनमें Apoxy भरने के लिए पहले क्लीन करना ज़रूरी है। जो ग्रूव्स होते हैं उनके अंदर से किसी भी पिन की या स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो कचरा है वो निकाल लें। अमूमन जो ग्रूव्स होते हैं टाइल्स के बीच में तीन या चार एम एम के रखे जाते हैं, वो पूरा सारा कचरा उनके अंदर से निकाल के और एक गीले कपड़े से पहले जो टाइल है उनकी अच्छी तरीके से सफाई ज़रूर कर लें, ताकि आप जब Apoxy उसके अंदर डालें तो उसमें कोई कचरा ना रहे। इसका जो मिलाने का तरीका क्या होता है Apoxy का, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे तीन तरह के मटेरियल जो है केमिकल यूज किए जाते हैं, जिसमें जो कंपाउंड होते हैं। सबसे पहला होता है हार्डनर, जो अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। हार्डनर का और जो रेजिन का रेशियो होता है जो एक अनुपात दो होता है, यानी अगर आप पचास एम एल हार्डनर यूज करते हैं तो उसके अंदर सौ एम एल आपको एक टाइम में जो रेजिन है वो मिलाना चाहिए और दोनों को मिला करके पूरी तरह से पहले इन दोनों को मिक्स कर लें। जो इनकी कंसिस्टेंसी है वो सही से बन जाए। उसके बाद में जो पूरा अगर आपका मिक्स हो चुका है दोनों, तो इसमें जो ग्राउट होता है वो आपको मिलाना होता है रेजिन के अंदर। यहाँ पे जो ग्राउट है ब्लैक कलर का, कलर आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। जो ब्राइटनेस वाला है कलर वही अच्छी है जो कंपनी का जो है आप ये ग्राउट यूज करें इसके अंदर। ये पैकिंग में पूरा एक ही कंपनी का आता है, जिसमें आपका हार्डनर, रेजिन और ग्राउट तीनों चीज़ें आती हैं। साथ में ये पत्ती वगैरह भी आती है, हैंड ग्लव्स भी आता है, वो सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाती है एक बकेट के अंदर। तो इसको पूरी तरीके से पहले मिक्स कर लें और इसको पूरा स्मूथ आपको मिक्स करना चाहिए। अगर थोड़ा ये लसलसा है तो इसमें जो है ग्राउट की मात्रा और आप बढ़ा सकते हैं। बढ़ाने के बाद पूरी तरीके से इस तरीके का ये देखिए ओरिएंट कंपनी का यहाँ पे हमने रेजिन यानी Apoxy यूज़ किया है और हार्डनर। अभी बात कर लेते हैं जो मिक्स तैयार हो चुका है पूरा का पूरा, वो देखिए किस तरीके से पूरा यहाँ पे इसकी और रबिंग की जाती है एक बार पहले पूरा। उसके बाद ये तरीका होता है जो ग्रूव्स होते हैं टाइल्स के, उसके अंदर Apoxy डालने का। इस तरीके से Apoxy पूरे एक जो जहाँ भी आपको लगानी है टाइल्स पे वहाँ लगा सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे वीडियो में देख सकते हैं।
अभी पूरा जो टाइल है उनके ग्रूव भर चुके हैं और क्लीनिंग के बाद इस तरीके का आप जो देख सकते हैं, ये क्लीनिंग इस तरीके से की जाती है, क्योंकि जो टाइल्स हैं, टाइल्स के ऊपर की सतह पर भी यहाँ पे Apoxy लग जाती है। वो जैसे ही आप टाइल्स के ऊपर की Apoxy हटाएंगे तो जो इसका जो रिजल्ट है वो फिर आपके सामने होगा। देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे सफाई के बाद सिर्फ जो ग्रूव्स थे उनके अंदर यहाँ पे जो Apoxy है, और ये हार्डनिंग में थोड़ा टाइम ले लेती है, कभी एक दो तीन या चार घंटे, अलग अलग इसका जो रेशियो होता है उस मिलाने के ऊपर डिपेंड है कि कितना रेशियो के हिसाब से आपने कम ज़्यादा अगर हो जाता है तो उसमें टाइमिंग का थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। अदरवाइज एक से दो घंटे में ये लगभग तैयार हो जाती है। पूरा का पूरा अगर बात करें तो Apoxy जो है हार्ड हो जाती है पूरी लगने के बाद।